हेलो फ्रेंड्स, तो अब तक मैंने आपको कुछ टूल्स के बारे में बताया। इस video में मैं आपको कुछ टूल्स के बारे में बताऊंगा और लेयर्स के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ BRUSH TOOL. BRUSH TOOL है वो एक ब्रश है जो हम कलर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, कैसे भी कोई भी कलर। हम यहाँ से इसको कलर चेंज करेंगे तो वो कलर में वो पेंट करेगा। तो ब्रश कलर है वो पेंट करने के लिए यूज़ होता है। इसकी साइज़ हम छोटी बड़ी कर सकते हैं और यहाँ से हम ब्रश की स्टाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये सॉफ्ट ब्रश है, तो जैसे हम क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हो ये बीच में एकदम डार्क कलर करा है, लेकिन उसकी जो एजिस है वो एकदम सॉफ्ट है, वो शेड है उसमें। इसमें और भी बहुत सारे ब्रशेस हैं, जैसे कि ये ब्रश है, ये लाइन, जैसे कि ये लाइन खींचेगा, ये ब्रशेस है वो भी इस तरह से लाइनिंग करेगा। जैसे कि ये ब्रश है वो ऐसे डॉट्स, डॉट्स में कलर करेगा। तो ये ब्रश, तो ये BRUSH TOOL है और इसके ये सब ऑप्शंस हैं ब्रश के, और यहाँ से हम साइज़ को बढ़ा सकते हैं। अब दूसरा है ओपेसिटी। तो मैं वापस नॉर्मल ब्रश रख देता हूँ। अब आपको दिखाता हूँ, ये सब मैं डिलीट कर देता हूँ। तो मैं कोई भी कलर यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। वो ओपेसिटी क्या करता है तो वो कलर के ट्रांसपेरेंट कर देता है, यानी कि ये अभी कलर है वो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन मैं इसको भी थर्टी परसेंट कर देता हूँ। और अब मैं पेंट करता हूँ तो आप देख रहे हो ये एकदम लाइट हो रहा है। इससे क्या होगा, इससे हम इसके पीछे का कलर को भी हम देख सकते हैं। जैसे कि मैं एक ब्लू को हंड्रेड ओपेसिटी में यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। अब मैं एक नया और कलर ले रहा हूँ और इसकी ओपेसिटी को मैं थर्टी पे रख देता हूँ और अब प्रिंट करता हूँ तो आप देख रहे हो ये ग्रीन है और ये इसका पीछे का ब्लू है वो भी दिख रहा है और वापस यहाँ पे ग्रीन है। तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाता है। ये थर्टी परसेंट है, हम इसको कितना भी रखना चाहें रख सकते हैं। ये मैंने सिक्सटी रखा तो उससे डबल हो गया। तो ये BRUSH TOOL इस तरह से यूज़ होता है।
तो इसके बाद ये टूल्स है वो मैं आपको दूसरे video में दिखाऊंगा, क्योंकि ये टूल हम photo को edit करते वक्त देखेंगे तो ज़्यादा जल्दी समझ में आएगा। तो इसलिए मैं ये बाकी सब टूल हैं वो आपको बाद में दिखाऊंगा। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये PEN TOOL. तो PEN TOOL है तो कोई भी शेप बनाने के लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे हम शेप को रखते हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट वही रहेगा। और ये फील स्ट्रोक ये इसके बारे में आपको बाद में दिखाता हूँ। तो PEN TOOL कैसे वर्क करता है पहले वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अब मैं जहाँ पे क्लिक करूँगा आप देख रहे हो ये वहाँ पे सीधी लाइन खींच रहा है। अगर मुझे अब यहाँ पे राउंड चाहिए तो मैं यहाँ के लेफ़्ट क्लिक को दबा के रखूँगा और फिर माउस को मूव करूँगा। अब देख रहे हो ये राउंड हो रहा है। जैसा मैं इसको राउंड चाहूँ वैसा राउंड दे सकता हूँ। जहाँ पे हम क्लिक करेंगे ये वहाँ पे वैसे वैसे ड्रॉ करेगा। तो हम कोई भी ऐसा नया शेप हो अलग, जो ना स्क्वायर हो ना राउंड हो, ऐसा शेप बनाना चाहे तो इसमें हम बना सकते हैं। ऐसा कोई भी शेप हमको बनाना हो तो इसमें हम बना सकते हैं। अब ये जो अंदर का ग्रीन कलर है वो ये रहा फिल, ये हम चेंज कर देंगे तो आप देख रहे हो ये अंदर का कलर है वो चेंज हो गया। और ये दूसरा है स्ट्रोक, वो है इसकी बॉर्डर। तो बॉर्डर में इसको ब्लैक दे रहा हूँ तो आप देख रहे हो इसकी बॉर्डर आ गई ब्लैक। तो फिल है वो अंदर के कलर को भरने के लिए है, स्ट्रोक है वो इसकी बॉर्डर के लिए है। अगर हमें नहीं चाहिए बॉर्डर तो हम इस पर रेड जो क्रॉस है इस पर क्लिक करेंगे तो बॉर्डर चली जाएगी। और हमें जो भी कलर के बॉर्डर चाहिए तो हम कलर सेलेक्ट करेंगे, उस कलर का बॉर्डर आ जाएगा। अगर हमें अंदर भी कलर नहीं चाहिए तो ये रेड क्रॉस बटन को दबाएंगे तो वो अंदर का कलर है वो चला जाएगा। और इसके बाद है ये पिक्सल्स, तो ये बॉर्डर की थिकनेस है। बॉर्डर को हमको कितना थिक रखना है, हम जितना थिक रखना चाहे उसको रख सकते हैं। और ये बॉर्डर की स्टाइल है, ये डॉट डॉट्स आप देख रहे हो, तो ये कैसी स्टाइल में हमको चाहिए वो हम रख सकते हैं। तो ये हुआ PEN TOOL. इसके बाद है वो टेक्स्ट। तो जैसे कि आपको पता ही होगा टेक्स्ट है वो लिखने के लिए यूज़ होता है। हम क्लिक करके कुछ भी लिख सकते हैं और यहाँ पे राइट दबाएंगे तो ये डन हो गया। अब इसकी हमें प्रॉपर्टीज़ चेंज करनी हो तो इसके लिए ये TEXT TOOL को सिलेक्ट होना ज़रूरी है। इसको सिलेक्ट करेंगे तो ऊपर है वो टेक्स्ट के सब टूल्स आ सेटिंग्स आ जाएंगी, टेक्स्ट की सारी सेटिंग्स है वो ऊपर आ जाएंगी। और इसको डबल क्लिक करके हम सब सिलेक्ट ऑल करके यहाँ से इसकी फ़ॉन्ट्स को हम चेंज कर सकते हैं।
जैसा भी हमें फ़ॉन्ट चाहिए वैसा हम फ़ॉन्ट रख सकते हैं। यहाँ से इसमें हमको बोल्ड करना हो या रेगुलर रखना हो तो ये रहा। यहाँ से हम इसको पिक्सल बढ़ा सकते हैं। हम टेक्स्ट को राउंड देना चाहें तो ऐसे राउंड शेप कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे और शेप भी है, जो जो शेप हमें चाहिए वो हम रख सकते हैं। और उसका कलर यहाँ से हम बदल सकते हैं, कोई भी कलर हम देना हो देके ये राइट देंगे तो ये कलर आ गया। तो ये हुआ TEXT TOOL. अब मैं आपको दिखाता हूँ LAYER. तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये LAYER है। अगर आपके photoshop में यहाँ पे लेयर्स नहीं है तो आप विंडो में जाके लेयर्स पे क्लिक करेंगे तो वो आ जाएगा। तो ऐसे एक के ऊपर एक पेपर होते हैं उसे LAYER कहते हैं। तो photoshop में भी एक LAYER है, वो अच्छा ऑप्शन है। मैं आपको सीधा प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ LAYER कैसे काम करता है। तो यहाँ से हम एक नया LAYER को बना सकते हैं, क्रिएट अ new LAYER. तो मैं एक नया LAYER बना रहा हूँ। तो आप देख रहे हो ये हमारा एक नया LAYER आ गया। तो मैं BRUSH TOOL से यहाँ पे एक कलर ड्रॉ करता हूँ, लेकिन उससे पहले ये चीज़ देखना ना भूले, हमारी ओपेसिटी मैंने कम की थी, उसको मैं वापस हंड्रेड पे रख दे रहा हूँ। तो ये कभी भी ना भूले चेंज करना। ये मैंने यहाँ पे एक राउंड को ड्रॉ किया था, आप देख रहे हो हमें वर्ड है वो दिखाई दे रहा है और ये जो राउंड है वो पीछे की ओर, क्योंकि यहाँ पे हमारा LAYER है राउंड वाला वो नीचे है और ये टेक्स्ट वाला LAYER है वो ऊपर है। अब मैं जैसे ही ये राउंड वाला LAYER को ऊपर ले जाऊंगा तो आप देख रहे हो, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वर्ड है वो अब नहीं दिखाई दे रहा, क्योंकि ये जो हमारा कलर वाला LAYER है वो ऊपर आ गया और ये नीचे आ गया। तो इसकी वजह से हमें अब वर्ड टेक्स्ट है वो नहीं दिखाई दे रहा। अब मैं इसको वापस ऊपर ले जा दूँगा तो ये हमें दिखाई दे रहा है। तो इसका एक और फ़ायदा है, हम यहाँ पे इसको हाइड कर सकते हैं सिर्फ एक ही LAYER को, तो बाकी सब कुछ है वो दिखेगा और सिर्फ एक ही LAYER पे जो काम है वो सब हाइड हो जाएगा। तो टेक्स्ट को, कोई भी LAYER को हम ऐसे हाइड कर सकते हैं टेम्पररी, तो वो हमको दिखेगा। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही। अगली video में मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे फेस को कैसे edit करते हैं। तो इस video को लाइक करें और मेरे दूसरे वीडियोस के लिए चैनल्स को सब्सक्राइब करें।